दोस्तों कभी कभी आप स्विच बोर्ड को खोलते हैं तो आपको यहाँ पर एक स्विच के अंदर दो वायर देखने को मिलते हैं जो कि आपको समझ में नहीं आता है। मैं आपको समझाता हूँ वो क्यों होता है। जैसे कि यहाँ स्विच बोर्ड के अंदर कुछ स्विच की कमी हो जाती है, जैसे कि एक स्विच की कमी हो जाती है तो इस कंडीशन में आप एक स्विच के अंदर दो वायर को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये दो वायर कहाँ कहाँ पर कनेक्ट हैं मैं आपको समझाता हूँ और यह कहाँ कहाँ पर कनेक्ट करना चाहिए। जैसे कि ये लाइट है और ये लाइट है, जो छत की जो लाइट होती है, इन दोनों को आपस में आप एक साथ कर सकते हैं एक स्विच के अंदर यहाँ पर, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर। लेकिन आपको मैं एक बात समझा देता हूँ, अगर यहाँ पर दीवार वाली लाइट और छत वाली लाइट इन दोनों को अगर आप एक साथ करना चाहेंगे तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो आपको यहाँ पर अगर अलग स्विच करना है तो आपको फ़ैन रेगुलेटर का एक स्विच आपको फ्री कर देना है, या फिर आप सॉकेट के अंदर जो स्विच होता है इसको फ्री करके आप एक एक्स्ट्रा स्विच प्रोवाइड कर सकते हैं और आप अलग अलग वायर को ऐड कर सकते हैं, फिर इसे फिट कर। इलेक्ट्रिक के मामले में ज़्यादा नॉलेज लेना है तो electric science trick YouTube channel को सब्सक्राइब करें, वहां पर बहुत सारी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी।